नमस्कार, स्वागत है आप सबका naarad tv पर। दोस्तों, बॉलीवुड दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी film industry, इसके सीने में कई कहानियां दफन हैं। आज़ादी के पूर्व काल से लेकर आधुनिक भारत तक कई आए, कई गए, कई आएंगे, कई जाएंगे। किसी ने यहाँ आकर दर्द पाया तो किसी ने शोहरत के नए आयाम गढ़े। naarad tv उजागर करता है कुछ ऐसे ही किस्सों को। आप सबने कमेंट बॉक्स में कई बार रिक्वेस्ट किया कि 90s के कलाकारों के बारे में बताएं, तो आज हम हाजिर हैं 10 ऐसे ही अभिनेताओं की कहानी लेकर जिन्होंने 90 के दशक में कई हिट फिल्में दी। पर्सनालिटी भी अच्छी थी, लेकिन फिर भी उनका फिल्मी करियर ज़्यादा लंबा नहीं चल सका। तो आइए जानते हैं उन्हीं 10 कलाकारों के बारे में कि आज वो किन हालात में हैं।
क्या तुम्हें पता है ऐ गुलशन, मेरे दिल भर आने वाले हैं, कलियां ना बिछाना राहों में, हम दिल को बिछाने वाले हैं।
बॉलीवुड में ऐसे कई कलाकार रहे हैं जो पहली ही फिल्म से रातों रात स्टार बन गए, लेकिन बाद में गुमनाम हो गए या फिर मुफलिसी में दिन गुजारने लगे। Vivek Mushran एक ऐसे ही एक्टर हैं जो अपने मासूम चेहरे और बेहतरीन एक्टिंग के बूते पर पहली ही फिल्म Saudagar से रातों रात स्टार बन गए थे, लेकिन बाद में फिल्में चलना दूभर हो गई। उनकी पहली फिल्म न सिर्फ हिट रही, बल्कि इस फिल्म में विवेक का इलू इलू गाना भी खूब हिट हो गया था। लेकिन बाद में किस्मत ने ऐसा पलटा खाया कि Vivek Mushran को लीड रोल तो दूर, फिल्मों में काम मिलना भी मुश्किल हो गया। पहली फिल्म में Vivek Mushran को दिलीप कुमार और राजकुमार जैसे एक्टरों का साथ मिला तो स्टारडम भी मिला, जिसे किसी भी एक्टर को हासिल करने में सालों लग जाते हैं। इस फिल्म के बाद तो जैसे Vivek Mushran के पास फिल्मों की झड़ी ही लग गई। एक साल में ही वो 2-3 फिल्में करने लगे, लेकिन उन्हें पहली फिल्म जैसी सफलता नहीं मिली। लेकिन धीरे-धीरे Vivek Mushran के स्टारडम में कमी आने लगी और ये हीरो फिर फिल्मों से गायब हो गया। इस दौरान उनके बाल भी झड़ने शुरू हो गए और पहले से थोड़ा मोटे भी हो गए। जब Vivek Mushran को फिल्में मिलना बंद हो गई तो उन्होंने टीवी की ओर रुख कर लिया और सोनपरी, परवरिश, निशा जैसे टीवी शोज में काम किया। लेकिन एक बार फिर Vivek Mushran के दिल में फिल्मों में काम करने की इच्छा जागी और साल 2000 में आई फिल्म Anjaane से इन्होंने कमबैक किया। लेकिन विवेक वो चार्म और जादू नहीं बिखेर पाए जो उन्होंने अपनी पहली फिल्म Saudagar से बिखेरा था। नौबत यह आ गई कि अब उन्हें फिल्मों में छोटे रोल मिलने लगे। हाल ही में वो तमाशा और पिंक जैसी फिल्मों में नजर आए थे। खेद है कि एक वक्त पर जो एक्टर कभी लीड हीरो का रोल किया करता था, बाद में उसे स्क्रीन पर कभी पिता का तो कभी साइड रोल निभाना पड़ रहा है कि उम्र में उनसे बड़े हीरो आज भी फिल्मी पर्दे पर हीरोइनों के साथ रोमांस करते नजर आते हैं। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं शादाब खान।
राजा की आई है बारात मेरे आंगन में, राजा की आई है बारात मेरे आंगन में।
शादाब खान नब्बे के दशक के मशहूर अभिनेता में से एक हैं। वह प्रसिद्ध बॉलीवुड खलनायक अमजद खान उर्फ गब्बर के बेटे हैं, जिन्होंने फिल्म राजा की आएगी बारात से बॉलीवुड में शुरुआत की। हालांकि अभिनय में अच्छी शक्ल और लगन होने के बावजूद शादाब खान पर्दे पर खास कमाल नहीं कर पाए। अभिनय में असफल होने के बाद इन्होंने डायरेक्शन की तरफ रुख कर लिया। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर हैं दीपक तिजोरी।
आपको देख कर छा गया क्या सुरूर,
छोड़िए रास्ता छेड़िए ना हुजूर।
आपको देख कर छा गया क्या सुरूर।
दीपक तिजोरी ने तेरे नाम मेरे नाम फिल्म से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। अपने करियर की शुरुआती फिल्मों के फ्लॉप होने के बाद इन्हें साइड हीरो की भूमिकाएं मिलने लगी और नब्बे के दशक की कई हिट फिल्मों के ये हिस्सा रहे, जैसे सड़क, बादशाह, वास्तव, खिलाड़ी, आशिकी आदि। लेकिन तब भी ये फिल्मकारों के ऊपर अपना भरोसा नहीं जमा सके और बतौर साइड हीरो ही इनका फिल्मी करियर ढलान पर आ गया। ये फिल्मों के अलावा इन्होंने कुछ गुजराती फिल्में भी की, मगर अफसोस वहां भी इनकी किस्मत का सिक्का खोटा ही निकला। इस तरह नब्बे के दशक के अंत तक इन्हें चरित्र भूमिकाएं मिलनी शुरू हो गईं। ये अंतिम बार 2018 में आई फिल्म वीरे दी वेडिंग में नजर आए और अब भी फिल्म जगत में सक्रिय हैं। इस लिस्ट में चौथे नंबर पर हैं चंद्रचूड़ सिंह।
दिल दीवाना ना जाने कब खो गया, तूने ऐसे देखा के कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया मेरी जान।
एक समय था जब चंद्रचूड़ लाखों लोगों के पसंदीदा थे, लेकिन आज लोग इन्हें भूल गए हैं। जिस अभिनेता को चॉकलेट बॉय के रूप में पहचाना जाता था, आज उसकी पहचान करना मुश्किल है। उन्नीस सौ छियानवे में फिल्म तेरे मेरे सपने से चंद्रचूड़ ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद चंद्रचूड़ सिंह ने गुलजार की फिल्म माचिस से फिल्म जगत में अपनी खास पहचान बनाई। फिल्म में उनके साथ तब्बू दिखी। फिल्म में खूब तारीफें बटोरी। चंद्रचूड़ को माचिस के बाद कोई खास सफलता नहीं मिली, फिर भी फिल्में उनको लगातार मिलती रहीं। संजय दत्त के साथ दाग और शाहरुख खान के साथ जोश में नजर आए। जोश में वो ऐश्वर्या के साथ रोमांस करते दिखे। 2000 में चंद्रचूड़ क्या कहना में दिखे। साल 2000 में चंद्रचूड़ का एक भयानक एक्सीडेंट हो गया। वो गोवा में बोट राइडिंग कर रहे थे। अब ये हादसा हुआ और उनके कंधे बुरी तरह से जख्मी हो गए।
इसके बाद तो चंद्रचूड़ का करियर ठप पड़ गया। इस हादसे से उबरने में चंद्रचूड़ को करीब 10 साल लग गए। चंद्रचूड़ के घर की आर्थिक स्थिति भी काफी खराब हो गई। साल 2012 में उन्होंने फिल्म चार दिन की चांदनी से वापसी की, लेकिन ये फिल्म फ्लॉप हो गई। उनके छोटे से करियर के चलते चंद्रचूड़ को हर किसी ने भुला दिया। अब आलम यह है कि उन्हें टीवी सीरियल तक नहीं मिल रहे हैं। बता दें कि चंद्रचूड़ ने क्लासिकल म्यूजिक सीखा हुआ है। फिल्मों में आने से पहले वो दून यूनिवर्सिटी में म्यूजिक टीचर हुआ करते थे। एक इंटरव्यू में चंद्रचूड़ ने कहा था कि हादसे के बाद उनकी जिंदगी में कई मुश्किलें आई, लेकिन उनकी पत्नी और बेटे ने उनका बहुत साथ दिया। साल 2013 में आई जिला गाजियाबाद में भी वो छोटे से रोल में दिखे। चंद्रचूड़ अब इतने मोटे हो गए हैं कि अब उन्हें किसी भी लीड रोल में आने की उम्मीद बहुत कम ही दिखती है। उनसे पहले करियर शुरू करने वाले हीरो आज भी लीड रोल पा रहे हैं। ऐसे में चंद्रचूड़ की ऐसी हालत पर लोग आश्चर्य कर रहे हैं। पांचवें नंबर पर हैं फैसल खान।
मेला दिलों का आता है एक बार आके चला जाता है। मेला दिलों का आता है एक बार आके चला जाता है।
फैसल खान 90 के दशक के मशहूर अभिनेताओं में से एक है। उन्नीस सौ उनहत्तर में प्यार का मौसम फिल्म से इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की, जिसमें इन्होंने शशि कपूर के बचपन की भूमिका निभाई थी। 1988 में अपने बड़े भाई आमिर खान की फिल्म कयामत से कयामत तक में इन्होंने विलेन की भूमिका की। उन्हें उन्नीस सौ चौरानवे की फिल्म मदहोश में पहली बार मुख्य भूमिका मिली। उन्हें उनकी फिल्म मेला के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता है, जो कि box office पर काफ़ी सफल रही। इसके बाद वह कई अन्य फिल्मों में दिखाई दिए जो box office पर काफ़ी खराब रही। सुपरस्टार का भाई होने के बावजूद इनके फिल्मी करियर में एक ऐसा दौर आया कि इन्हें फिल्में मिलना बंद हो गई। इस तरह वो गुमनामी के पन्नों में खो गए, लेकिन 2007 में वो फिर चर्चा में आए और मीडिया में खबर फैली कि वह घर छोड़कर भाग गए। कुछ दिन बाद वो वापस आए और बयान दिया कि उनके बड़े भाई ने उन्हें कमरे में बंद करके रखा था। दरअसल फिल्मों में असफल होने के बाद फैसल मानसिक बीमारी के शिकार हो गए थे। छठे नंबर पर हैं हरीश कुमार।
है तेरा दिल वाला, है ये रेशमी रुमाल वाला, तू मेरी वैजयंती माला, तू मेरी, तू मेरी वैजयंती माला, तू मेरी मधुबाला, है ये रेशमी रुमाल वाला,
हरीश कुमार नब्बे के दशक के प्रसिद्ध अभिनेता थे। उन्होंने कुल 280 फिल्मों में अभिनय किया, लेकिन वह इंडस्ट्री में अपनी पहचान नहीं बना पाए। एक वक्त था जब इस एक्टर की फिल्में धड़ाधड़ box office पर हिट हो रही थी और कमाल कर रही थी, लेकिन अचानक ही कुछ ऐसा हुआ कि ये एक्टर गुमनाम हो गया। हरीश कुमार को आपने करिश्मा कपूर के साथ नब्बे के दशक में आई फिल्म प्रेम कैदी में देखा होगा। करिश्मा की भले ही वो पहली फिल्म थी, लेकिन उस वक्त हरीश कुमार बड़े स्टार थे। हरीश कुमार ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर की। चाइल्ड आर्टिस्ट के रूप में हरीश ने कई ब्लॉकबस्टर फिल्में दी। फिल्म आंध्र केसरी के लिए उन्हें आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री स्वर्गीय एन टी रामा राव के हाथों स्टेट अवार्ड भी मिला। इसके बाद सफलता का कारवां चलता गया और मात्र पंद्रह साल की उम्र में ही हरीश कुमार को लीड हीरो के रोल मिलने शुरू हो गए। उनकी तेलुगु फिल्म प्रेम कैदी इतनी जबरदस्त हिट रही कि इसे हिंदी में इसी नाम से बनाया गया, जिसमें हरीश के अपोजिट उस वक्त की नई हीरोइन करिश्मा कपूर को साइन किया गया और ये फिल्म भी हिट रही। हरीश कुमार ने लीड हीरो के रूप में मलयालम फिल्मों में डेब्यू किया और कई फिल्मों में काम किया, लेकिन वहां बात नहीं बनी, जिसके बाद वो बॉलीवुड में आ गए। यहाँ उन्होंने लीड हीरो के तौर पर काम तो किया ही, साथ ही गोविंदा के साथ भी कई फिल्मों में नजर आए और वो भी साइड हीरो के रूप में। आगे चलकर हरीश कुमार की किस्मत ने ऐसा पलटा खाया कि उनका स्टारडम ढलने लगा और फिर वो फिल्मों से गायब हो गए। 2001 में आई फिल्म इंतकाम उनकी आखिरी फिल्म थी। कभी चॉकलेटी हीरो के तौर पर सभी के दिल पर राज करने वाले हरीश कुमार बाद में काफी मोटे हो गए, जिसकी वजह से उनका हुलिया भी पूरी तरह से बदल गया। पर एक्टिंग करने का जुनून तब भी खत्म नहीं हुआ। इसी के चलते तकरीबन एक दशक बाद यानी 2001 में हरीश कुमार ने बॉलीवुड में वापसी करने की कोशिश की, लेकिन कामयाबी हाथ नहीं लगी और इस तरह एक वक्त पर हिंदी फिल्मों का स्टार रहा ये हीरो पूरी तरह से गुमनामी में चला गया। 2012 तक वो फिल्मों में छोटे मोटे किरदारों में ही नजर आए। सातवें नंबर पर हैं कमल सदाना।
तुम्हें देखे मेरी आंखें, इसमें क्या मेरी खता है? तुम्हें देखे मेरी आंखें, इसमें क्या मेरी खता है?
फिल्म बेखुदी से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाले कमल सदाना को शायद आप भूल चुके होंगे, लेकिन आज हम कमल के बारे में ऐसे किस्से बताएंगे जिससे आपके जहन में उनकी फिल्मों की यादें एक बार फिर ताज़ा हो जाएंगी। कमल की बेखुदी साल उन्नीस सौ बानवे में आई थी। इस फिल्म में उनके साथ काजोल ने काम किया था। अब ये एक्टर पचास साल का हो चुका है और उनकी फिल्मों की यादें धुंधली हो गई हैं। अभिनय छोड़े जमाना बीत गया है।
फिल्म रंग से इन्होंने बॉलीवुड में अपनी अलग पहचान बनाई। इस फिल्म से कमल का करियर चमक उठा, लेकिन बाद की फिल्मों में उनका ग्राफ गिरता चला गया। इस वजह से कमल बतौर हीरो खुद को एस्टेब्लिश नहीं कर पाए। कमल सदाना अब फिल्में डायरेक्ट करते हैं। उन्होंने फिल्म रोर का निर्देशन किया है। कमल का कहना है कि वो एक्टिंग छोड़कर खुश हैं। आठवें नंबर पर आते हैं अविनाश वधावन।
अगर जिंदगी हो तेरे संग हो, अगर जिंदगी हो तेरे संग हो, अगर मौत हो तो वो हो तुझसे पहले।
अविनाश वधावन नब्बे के दशक के प्रसिद्ध अभिनेताओं में से एक हैं। उन्होंने 1986 में बॉलीवुड फिल्म प्यार हो गया में विशाल सक्सेना की भूमिका निभाकर अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। उन्होंने अन्य कई बॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया, जैसे फूल बने पत्थर, गीत, बलमा, आई मिलन की रात आदि। बेहतरीन कद काठी और नयन नक्श होने के बाद भी ये फिल्मों में सफल नहीं हो पाए। हालांकि कई हिट फिल्में इनके करियर में शामिल हैं। फिल्मों में जब इनका सिक्का नहीं चला तो ये टीवी की तरफ रुख कर गए और कई टीवी सीरियल्स में काम किया। अभी ये छोटे पर्दे पर सक्रिय हैं। नौवें नंबर पर आते हैं कृष्ण कुमार।
अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, यार ने ही लूट लिया घर यार का, अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का।
फिल्म बेवफा सनम का सुंदर सहगल तो आपको याद ही होगा। इनकी फिल्म बेवफा सनम के गाने आज भी टूटे हुए दिल के प्रेमियों की कहानी कहते हैं। अक्सर बस और टेम्पो में ये गाने आपको बजते सुनाई देंगे। कृष्ण कुमार ने उन्नीस सौ तिरानवे में आजा मेरी जान से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की, लेकिन इन्हें सफलता मिली उन्नीस सौ पंचानवे में आई फिल्म बेवफा सनम से। इस फिल्म ने इन्हें रातों रात हिट बना दिया, लेकिन फिर भी न जाने क्यों लगातार ये छह सालों तक फिल्मों से दूर हो गए। सन 2000 में वापसी की पापा द ग्रेट से, लेकिन तब तक ये दर्शकों के जहन से उतर चुके थे। इसके बाद ये कभी अभिनय करते नहीं नजर आए और बतौर प्रोड्यूसर फिल्में प्रोड्यूस की, जिसमें रेडी जैसी हिट फिल्में भी शामिल हैं। और फाइनली दसवें नंबर पर हैं जुगल हंसराज।
घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही रास्ते में है उसका घर।
हैंडसम एक्टर जुगल हंसराज को लोग ब्लॉकबस्टर फिल्म मोहब्बतें से जानते हैं, लेकिन इस फिल्म में वो एक सपोर्टिंग रोल में दिखे थे। फिल्म में लीड किरदार में शाहरुख खान थे। बता दें कि जुगल ने उन्नीस सौ तिरासी में आई फिल्म मासूम से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी, लेकिन कई फिल्मों में काम करने के बाद भी जुगल को सुपरस्टार वाली कामयाबी हाथ नहीं लगी। उन्होंने फिल्म हुकूमत और कर्मा में भी काम किया है। वो आखिरी बार 2016 में आई फिल्म कहानी टू में नजर आए थे। इतनी अच्छी शकल सूरत होने के बाद भी ये बॉलीवुड में अपना करियर नहीं बना पाए, ये बड़े दुख की बात है। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपका रिस्पॉन्स इस वीडियो पर अच्छा मिलता है तो इस टॉपिक पर एक और नई वीडियो बनाएंगे और नब्बे के दशक के दस ऐसे ही और कलाकारों की जानकारी आपको देंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।